Hello everyone, welcome to JNT online classes. और आज की क्लास में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एलकेजी की हिंदी की half yearly exam practice worksheet. तो हाफ ईयरली में बच्चों को क्या-क्या प्रैक्टिस करानी है उसको डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि इस वीडियो के बाद स्टार्ट हो जाएगी यूकेजी की हाफ ईयरली प्रैक्टिस सीरीज, तो वो आपके साथ मैं शेयर करूंगी। तो जिसके भी बच्चे यूकेजी में हैं तो प्लीज अपकमिंग जो वीडियोस हैं वो देखना मत भूलिएगा। So let's start the video. तो इस वीडियो में जैसा कि आप देख सकते हैं सबसे पहला क्वेश्चन है अ से अंगा तक। तो देखिए अगर एलकेजी में बच्चे हैं और हाफ ईयरली एग्जामिनेशन तक वो देने वाले हैं तो आपको पहली बात तो ये देख लेना है कि सिलेबस क्या है और सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको चलना है। और अ से अंगा तक तो ज़रूर करा दिया जाता है बच्चों को एलकेजी में। तो सबसे पहले तो उनको अ से अंगा तक बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, लिखना आना चाहिए, रिकॉग्निशन प्रॉपर होनी चाहिए, बिफोर आफ्टर ये सब चीज़ें आनी चाहिए। तो सबसे पहले बच्चे लिखेंगे अ से अंगा तक। और जब भी प्रैक्टिस कराएं, मैं हमेशा बोलती हूँ बच्चों को सीक्वेंस में याद कभी ना कराएं, उनको आगे पीछे लर्न कराएं। तो इससे क्या होता है ना कि सीक्वेंस बच्चे रट लेते हैं। अगर हम आगे पीछे उनको कराएंगे तो उनके पास ऑप्शन नहीं होता फिर रटने का, उनको बीच में से कभी भी कुछ भी पूछा जाता है। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है खाली जगह भरो। तो अ, फिर बड़े आ से आम, छोटी से इमली, फिर बड़ी से ईख लिखा हुआ है, छोटे उ से उल्लू, बड़े उ से ऊन, री से ऋषि। तो इस तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है। उसके बाद है बाद का स्वर लिखो, इसके बाद क्या आएगा। और बच्चों को थोड़ा सा मैं कंफ्यूजिंग इसलिए यहाँ पे देती हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए, क्योंकि बड़े अब जैसे अ के बाद तो आ उन्हें पता होता है, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए हम आगे पीछे के चेंज कर देते हैं। जैसे बड़े आ के बाद क्या आएगा तो वो पूरा काउंट करता है, अ से अनार, बड़े आ से आम, फिर छोटी से इमली, एंड ऑल ऑफ सडन दे दिया री से ऋषि। अब री से ऋषि के बाद क्या आएगा, फिर बच्चे सोचेंगे, फिर काउंट करेंगे, मतलब फिर से उसे बोलना स्टार्ट करते हैं और उसके बाद लिखते हैं ए से एड़ी। तो इस तरह से बाद का स्वर देना है। बाद का स्वर बिल्कुल ये एक साथ वाला मत देना, क्योंकि ये बच्चों को रटे हुए होते हैं। तो आपको जो देना है, जैसे बड़े आ से आम के बाद स्वर एकदम बदला हुआ हो, इस तरह से देना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद चित्र देखकर स्वर लिखो। चित्र देखकर एक्चुअली स्वर लिखना नहीं है, यहाँ पे मिलान है, मिलाना है, लिखना नहीं है, ये मैंने ही गलत लिखा है। तो ये मिलान है एक्चुअली, चित्र देखकर स्वर मिलाओ। अब जैसे ये क्या है, बड़ी ई से ईख, बड़े ऊ से ऊन, अंग से अंगूर, बड़े ऐ से ऐनक। उसके बाद है पहले का वर्ण लिखो। चित्र देखकर बच्चों को ऑब्वियसली उनको ये तो पढ़ना आएगा नहीं जो पीछे लिखा हुआ है, तो उनको सिर्फ चित्र देखकर सबसे पहला स्वर लिखना है। जैसे बड़े आ से आम है तो बड़े आ से आम यहाँ पे लिख दो, बड़े उ से ऊन है तो बड़े उ से ऊन लिख दो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क से न तक लिखो। अच्छा, क ख ग ये जो है अगर बच्चों को इंट्रोड्यूस कराए गए हैं तो आपको देने हैं, और किस तरह से देने हैं, कहाँ तक कराए गए हैं वो सिलेबस पे डिपेंड करता है। फिलहाल मैं सिर्फ क से लेके जो क वर्ग है सिर्फ वही दे रही हूँ। तो यहाँ पे बच्चों को ट्रेस करने हैं, यहाँ पे ट्रेसिंग करनी है, आपको डॉट लगा के देना है और बच्चे यहाँ पे ट्रेस करेंगे। बहुत बड़ी वीडियो नहीं है ये, बहुत छोटी सी वीडियो है और मैं स्पेशली ये इसलिए शेयर कर रही हूँ, जो हिंदी का जो पेपर होता है वो बहुत बड़ा नहीं बनता है, छोटा ही बनता है, क्योंकि हिंदी करने में बच्चों को थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि जो अक्षर होते हैं ना जितने भी, ये बहुत ही घुमावदार होते हैं, कर्व्ड होते हैं, और जितने कर्व्ड होते हैं बच्चों को लिखने में उतनी ही प्रॉब्लम आती है, तो इसलिए बच्चे बहुत टाइम लेते हैं। तो हिंदी का पेपर बहुत बड़ा कभी नहीं बनाया जाता। तो क ख ग घ ड, तो पहले जो ट्रेस करने को दिया है वही उनको लिखने को देना है। और मैं पहले भी जो दो वीडियोस मैंने आपके साथ शेयर करी एलकेजी की, उसमें मैंने बताया कि आपको मिनी वर्कशीट्स बना के देनी है बच्चों को, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ज़रूर दीजिएगा, इसमें भी बना के दीजिएगा। उसके बाद चित्र देखकर वर्ण लिखो। अब यहाँ पे क ख ग वाले ही मैंने चित्र बनाए हैं, अगर बच्चों को उससे भी आगे कराया गया हो तो आपको उसके आगे का भी देना है। जैसे क, क से कमल, ग से गमला, घ से घड़ी। तो बहुत ही छोटी सी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर करी है आज, क्योंकि बहुत छोटा सा पेपर बनता है। और स्पेशली मैं बोलती हूँ कि अगर आप बच्चों को हिंदी की प्रैक्टिस करा रहे हैं तो लाइनिंग्स में करा दीजिए। और ये एलकेजी यूकेजी के बच्चों के लिए है, नर्सरी के बच्चों के लिए ये चीज़ कंपलसरी नहीं है, क्योंकि नर्सरी के बच्चों को तो हम लिखना ही प्रॉपर पहले सिखाते हैं, तो उनको हम प्लेन शीट देते हैं, मतलब उनको कोई लाइनिंग नहीं देते। तो ये देखिए, तो ये हैं तीन वर्कशीट्स जो एलकेजी की हाफ ईयरली रिवीजन के लिए हैं हिंदी की। इसके बाद अब यूकेजी की रिवीजन स्टार्ट हो जाएगी, जल्दी से जल्दी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहली जो वीडियो आएगी यूकेजी की वो अगेन इंग्लिश की आएगी, फिर हिंदी की, फिर मैथमेटिक्स की। तो बहुत छोटी सी वीडियो, I hope आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए for more updates. Till then good bye, मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में।